हेलो फ्रेंड्स, Knowledge मंडली में आप सभी का स्वागत है। आपकी तैयारी को लगातार और अनवरत जारी रखते हुए National Curriculum Framework 2023 पर आधारित क्वेश्चन सीरीज मुसी महारानी की छतरी श्रृंखला तीन आज हम करने वाले हैं। और ये सभी क्वेश्चंस हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जैसे कि DC, AC, principal, vice principal, SO, ASO, UDC, PGT, TGT, PRT, warden in EMRS, NVS, KVS, DSSSB, CTET, UP TET and other examinations. साथियों, Knowledge मंडली ने आपके सिलेबस को चारों ओर से घेरने के लिए बवंडर प्लान बनाया हुआ है, जिसमें सर्विस रूल्स है, इसके साथ में एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट भी करवाया जा रहा है। अगर आपने बवंडर प्लान के वीडियो नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए और अपनी सफलता को नई दिशा दीजिए। तो चलिए साथियों, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2023 यानी कि एनसीएफ पर आधारित क्वेश्चन सीरीज मुसी महारानी की छतरी श्रृंखला तीन का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। 41, Which of the following is not considered essential for effective exchange of ideas? विचारों के प्रभावी आदान प्रदान के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक नहीं माना जाता? जो इफेक्टिव एक्सचेंज ऑफ आइडियाज होते हैं उसके लिए कौन सी चीज आवश्यक नहीं होगी? ऑप्शन हमारे हो जाएँगे लैंग्वेजेस, कम्युनिकेशन, लॉजिकल रीजनिंग और डी ऑप्शन हो जाएगा मेमोराइजेशन। विचारों के प्रभावी आदान प्रदान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी चीज आवश्यक नहीं है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा, मेमोराइजेशन जरूरी नहीं होगा। लैंग्वेजेज हैं वो तो बहुत ही आवश्यक हो जाएँगी, भाषा है वो विचारों के आदान प्रदान का माध्यम बनती है, साथ में ही कम्युनिकेशन स्किल भी होनी चाहिए प्रभावी आदान प्रदान के लिए, आइडिया को, विचारों को प्रभावी तरीके से रखने के लिए कम्युनिकेशन स्किल भी होनी चाहिए और लॉजिकल रीजनिंग है ये भी जरूरी हो जाएगी, परंतु मेमोराइजेशन जरूरी नहीं होगा। प्रभावी आदान प्रदान के लिए, विचारों के प्रभावी आदान प्रदान के लिए मेमोराइजेशन की आवश्यकता नहीं होगी। बाकी सभी चीजें आवश्यक हो जाएँगी, लैंग्वेजेज हैं, कम्युनिकेशन है, लॉजिकल रीजनिंग, ये सभी जरूरी हो जाएँगे, परंतु मेमोराइजेशन आवश्यक नहीं होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा मेमोराइजेशन। क्वेश्चन देख लेते हैं 42, Which of the following is not a key capacity, value or disposition as per NCF 2023? NCF 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख क्षमता, मूल्य और स्वभाव नहीं है? वो चीज हमें पता लगानी है जिसमें प्रमुख क्षमता नहीं मानी गई है, वैल्यू नहीं मानी गई है, स्वभाव नहीं माना गया है एनसीएफ के अनुसार। ऑप्शन देख लेते हैं, multilingualism, oral and written communication, mental and physical fitness and wellbeing, C option हो जाएगा फाइनेंशियल लिटरेसी और डी ऑप्शन हो जाएगा कोलैबोरेशन। तो कौन सी चीज है जो जरूरी नहीं होगी, प्रमुख क्षमता, मूल्य और स्वभाव नहीं माना गया है एनसीएफ 2023 के अनुसार।
सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा। फाइनेंशियल लिटरेसी है वो जरूरी नहीं होगी, ये प्रमुख क्षमता नहीं मानी गई है, मूल्य नहीं माना गया है, स्वभाव नहीं माना गया है, बाकी सभी चीजें जरूरी हो जाएंगी। मल्टीलिंगुअलिज्म है वो जरूरी हो जाएगी, बहुभाषावाद है या बहुल भाषा का ज्ञान होना जरूरी हो जाएगा, ये एक रिसोर्स के रूप में माना जाता है, तो मल्टीलिंगुअलिज्म होना चाहिए। साथ में ही ओरल और रिटन कम्युनिकेशन है वो भी जरूरी हो जाता है, वो आवश्यक हो जाएगा बच्चे की कैपेसिटी के लिए, वैल्यू के लिए, डिस्पोजिशन के लिए। और मेंटल और फिजिकल फिटनेस एंड वेलबींग बहुत ही आवश्यक हो जाएगी, क्योंकि किसी की कैपेसिटी अगर आपको देखनी है तो मेंटल वेलबींग होनी चाहिए, फिजिकल फिटनेस होनी चाहिए और वैल्यूज डिस्पोजिशन है तभी आएंगे जब वो मेंटली और फिजिकली फिट होगा। और कोलैबोरेशन है बहुत आवश्यक हो जाएगा। कोलैबोरेशन है वो कैपेसिटी को डेवलप करने में मदद करता है, वैल्यू डेवलप करने में मदद करता है, डिस्पोजिशन स्वभाव के लिए भी जरूरी हो जाएगा, तो सभी चीजें आवश्यक हो जाएंगी। परंतु फाइनेंशियल लिटरेसी है वो इनके लिए जरूरी नहीं होगा। फाइनेंशियल लिटरेसी जरूरी हो जाएगा, परंतु कैपेसिटी, वैल्यू और डिस्पोजिशन के लिए, क्षमता, मूल्य और स्वभाव के लिए जरूरी नहीं होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा, फाइनेंशियल लिटरेसी। क्वेश्चन देख लेते हैं 43, why is periodic assessment of learning necessary? सीखने का आवधिक समय समय पर मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? जो पीरियोडिक असेसमेंट होता है वो क्यों जरूरी होता है, लर्निंग के लिए क्यों आवश्यक होता है? ऑप्शन हमारे हो जाएंगे to test facts, subject knowledge, to ensure readiness for the next phase of learning, to conduct assessment as learning, और डी ऑप्शन हो जाएगा to arrange suitable support for students. सीखने का आवधिक यानी कि पीरियोडिक असेसमेंट है वो क्यों जरूरी हो जाता है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, to ensure readiness for the next phase of learning. मान लीजिए कि एक चैप्टर आपने पढ़ाया है तो इसका टेस्ट लेना जरूरी हो जाएगा अगले चैप्टर में जाने के लिए। बच्चा क्या नेक्स्ट चैप्टर के लिए रेडी है, इसके लिए क्या करना होगा, पहले आपको पीरियोडिक असेसमेंट करना होगा। पीरियोडिक असेसमेंट जिसको यूनिट टेस्ट या पीडब्ल्यूटी टेस्ट बोलते हैं। यूनिट फर्स्ट आपने पढ़ा लिया है तो इसके बाद में बच्चा अगले चैप्टर के लिए रेडी है कि नहीं है, ये जांचने के लिए आपको क्या करना होगा, पीरियोडिक असेसमेंट करना होगा, आवधिक मूल्यांकन करना होगा। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा बी हो जाएगा, to ensure readiness for the next phase of learning. Move to question number 44, what does the NCF aim to account for? NCF का लक्ष्य किससे संबंधित है? The reality of the average teacher and school, the availability of resources for teachers, और सी ऑप्शन है the capacities of the surrounding system. D option हमारा हो जाएगा the community and socio economic backgrounds of students.
तो एनसीएफ का एम क्या हो जाएगा, किससे संबंधित होगा? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, the reality of the average teacher and school, मतलब कि शिक्षकों और विद्यालय की क्षमता है, रियलिटी है, वास्तविकता है, उसको समझने के लिए एनसीएफ के लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। एनसीएफ के लक्ष्य किससे संबंधित हो गए? The reality of the average teacher and school, इससे संबंधित लक्ष्य हो जाएँगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं 45, what must change in the assessment culture. मूल्यांकन संस्कृति यानी कि आकलन पद्धति में क्या परिवर्तन होना चाहिए? Periodic assessment for learning, conducting assessment as learning, periodic assessment of learning, और डी ऑप्शन हो जाएगा arranging suitable support for students. E option है ए एंड बी ओनली। मूल्यांकन संस्कृति, असेसमेंट कल्चर या आकलन पद्धति में क्या परिवर्तन होना आवश्यक हो जाएगा आपके अनुसार? सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ई हो जाएगा ए एंड बी ओनली। मूल्यांकन की संस्कृति आकलन में क्या परिवर्तन होना चाहिए? पहला है पीरियोडिक असेसमेंट फॉर लर्निंग। यहाँ पर पीरियोडिक असेसमेंट है वो किसके लिए हो रहा है? सीखने के लिए हो रहा है, और साथ में कंडक्टिंग असेसमेंट एज लर्निंग, मतलब सीखने के लिए अगर असेसमेंट आप कर रहे हैं तो सीखने के लिए आपको असेसमेंट करना होगा, ये मूल्यांकन में परिवर्तन होना चाहिए। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ए एंड बी ओनली, दोनों पीरियोडिक असेसमेंट फॉर लर्निंग और एज लर्निंग यहाँ पर हो जाएगा। ये संस्कृति बदलनी होगी किसके लिए? असेसमेंट के लिए या मूल्यांकन के लिए, आकलन के लिए। साथियों क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो लाइक बटन दबाइए। नया सवाल देख लेते हैं 46, what reforms will be done in class tenth and twelfth board exams. कक्षा 10 और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं में क्या सुधार किए जाएँगे? बोर्ड परीक्षाओं से संबंधित क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षाओं से संबंधित क्या सुधार करने की आवश्यकता हो जाएगी, क्या सुझाव दिए गए हैं? ऑप्शन देख लेते हैं। They will be made easier, they will primarily aim to assess understanding and achievement of competencies, और सी ऑप्शन है students will be allowed to take board examinations on at least 2 occasions during any given school year. D option हमारा हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं में क्या सुधार किए जाने का प्रावधान किया गया है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। NEP 2020 में ये बात बताई गई थी और साथ में NCF 23 में ये बात स्पष्ट कर दी गई है कि बोर्ड एग्जाम में क्या सुधार किए जाने वाले हैं। They will be made easier, board परीक्षाएँ हैं वो आसान होनी चाहिए, एक टेरर नहीं होना चाहिए, बोर्ड परीक्षा का टेरर नहीं होना चाहिए, फोबिया नहीं होना चाहिए, आसान होने चाहिए। साथ में they will primarily aim to assess understanding and achievement of competencies, बच्चे की समझ है और बच्चे के उपलब्धियां हैं उनको पता लगाने के लिए होनी चाहिए बोर्ड परीक्षा। और तीसरा पॉइंट बताया गया है, students will be allowed to take board examinations on at least two occasions during any given school year. ये बहुत बड़ा चेंज किया गया है। बोर्ड परीक्षाएं हैं वो दो बार होंगी, एक स्कूली सत्र में दो बार बोर्ड परीक्षाएं, इनका प्रावधान किया गया है। तो ये सभी सुधार किए जाएंगे। बोर्ड परीक्षा है वो आसान होनी चाहिए, साथ में अंडरस्टैंडिंग को, अचीवमेंट को समझने के लिए होनी चाहिए और दो बार परीक्षाएं होनी चाहिए। मान लीजिए एक परीक्षा में बच्चा अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाया है तो उसको दूसरा चांस मिलना चाहिए। तो ये बहुत सारे सुधार हैं वो किए जा रहे हैं NEP 2020 के अनुसार, जिसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है NCF 2023 के अनुसार। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा डी हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। नया सवाल देख लेते हैं 47, what is the main aim of the reformed board examinations for grades 10th and 12th? कक्षा 10वीं और 12वीं के लिए संशोधित बोर्ड परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है, क्या पर्पज है जिससे कि बोर्ड एग्जामिनेशंस को रिफॉर्म किया जा रहा है? ऑप्शन हमारे हो जाएंगे to assess understanding and achievement of competencies, to focus on coaching and memorisation, to increase the difficulty level of the exams, और डी ऑप्शन हो जाएगा to eliminate periodic assessment of learning. तो 10वीं और 12वीं के बोर्ड परीक्षाओं में संशोधन किया जा रहा है, इसका उद्देश्य क्या हो जाएगा? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, to assess understanding and achievement of competencies. बच्चों की क्षमताओं की समझ और उपलब्धियों को जांचने के लिए क्या किया जाएगा? 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं में संशोधन किए जाने का उद्देश्य रखा गया है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, to assess understanding and achievement of competencies. Question number 48, what will be the result if a student takes the board exam more than once and fails in any one exam? यदि कोई छात्र एक से अधिक बार बोर्ड परीक्षा देता है और किसी एक परीक्षा में असफल हो जाता है तो परिणाम क्या होगा? क्या उसको फिर से परीक्षाएं देनी होंगी या कौन सा एग्जाम का परिणाम लिया जाएगा? ऑप्शन हमारे हो जाएंगे the average score will be calculated, the highest score will be retained, the lowest score will be retained, और डी ऑप्शन हो जाएगा all scores will be retained. क्या होगा यदि कोई बच्चा दो बार परीक्षाएं देता है और किसी एक में असफल हो जाता है तो बच्चे का रिजल्ट क्या होगा, परिणाम क्या होगा? सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा बी हो जाएगा, the highest score will be retained. दो परीक्षाएं दी जा रही हैं तो एक परीक्षा में कम स्कोर आता है, दूसरे में ज्यादा स्कोर आता है, तो दूसरे वाले का परिणाम है वो रिटेन कर लिया जाएगा, जिसमें भी हाईएस्ट स्कोर आएगा उसको रिटेन कर लिया जाएगा। इससे कि बच्चे के परफॉर्मेंस है वो अच्छा बना रहेगा, तो हाईएस्ट स्कोर को रिटेन किया जाएगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, the highest score will be retained. NationalCurriculumFramework 2023 पर आधारित मुसी महारानी की छतरी सीरीज थर्ड का अगला सवाल देख लेते हैं 49।
What factors contribute to the overall learning experience of students? विद्यार्थियों के समग्र सीखने के अनुभव में कौन से कारक योगदान करते हैं? Curriculum content and pedagogy, school environment, practices and culture. C option है teachers ability to perform their roles effectively और डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। विद्यार्थियों के समग्र सीखने के अनुभव में कौन से कारक महत्वपूर्ण योगदान करते हैं? सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above. Curriculum content है, साथ में शिक्षण विधियां हैं, पेडागोजी है, वो इंपॉर्टेंट कारक होते हैं। साथ में स्कूल इन्वायरमेंट है, प्रैक्टिसेज है, कल्चर है, ये भी सीखने में योगदान करते हैं। Teachers ability to perform their roles effectively, ये बहुत बड़ा रोल हो जाएगा। टीचर्स की क्षमता है जिससे कि वो प्रभावशाली तरीके से बच्चों को डील कर सके। तो ये सभी कारक है विद्यार्थियों के समग्र सीखने के अनुभव में महत्वपूर्ण योगदान करते हैं। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। क्वेश्चन देख लेते हैं 50, what is the goal of transforming the culture of schools? स्कूलों की संस्कृति में परिवर्तन का क्या उद्देश्य है? To maximise the ability of teachers, to ensure that all members of the school are part of vibrant, caring and inclusive communities. C option है to make students feel safe and comfortable और डी ऑप्शन हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। सही उत्तर क्या होगा? स्कूलों की संस्कृति में परिवर्तन का क्या उद्देश्य हो जाएगा? सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above. To maximise the ability of teachers, मतलब कि स्कूलों की संस्कृति इस प्रकार से परिवर्तित करनी है जिससे कि शिक्षक हैं अपनी पूर्ण क्षमता के साथ में पढ़ाई करवा सकें और साथ में to ensure that all members of the school are part of vibrant, caring and inclusive communities, मतलब कि सभी का इंपॉर्टेंट रोल है और सभी अपने फुल पेज से कंट्रीब्यूट करें, पढ़ाई का माहौल है सुधारने में सभी का रोल हो जाए। और सी ऑप्शन में बताया गया है to make students feel safe and comfortable, मतलब कि जहां बच्चा पढ़ाई कर रहा है वहां अपने आप को सुरक्षित महसूस करे, आरामदायक महसूस करे। तो ये सभी परिवर्तन है, बदलाव है स्कूल संस्कृति में किए जाने के उद्देश्य रखे गए हैं। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। साथियों, Knowledge मंडली ने आपके सिलेबस को घेरने के लिए बवंडर प्लान बनाया हुआ है जिसमें सर्विस रूल्स हैं, एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट भी करवाया जा रहा है और बवंडर प्लान के वीडियो हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जैसे कि DC, AC, principal, vice principal, SO, ASO, UDC, PGT, TGT, PRT, warden in EMRS, NVS, KVS, DSSSB, CTET, REET और दूसरी एग्जामिनेशंस के लिए अगर आपने बवंडर प्लान के वीडियो नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए और अपनी सफलता को एक नई दिशा दीजिए। NCF 2023 पर आधारित मुसी महारानी की छतरी श्रृंखला 3 का अगला सवाल देखते हैं 51।
How many occasions will students be allowed to take board examinations during a school year? एक स्कूल वर्ष के दौरान छात्रों को कितनी बार बोर्ड परीक्षा देने की अनुमति दी जाएगी? बहुत ही बच्चों क्वेश्चन है और इस प्रकार के छोटे-छोटे क्वेश्चन भी अगर हम गलत कर देते हैं तो एग्जाम हॉल से बाहर आने पर हमारा चेहरा देखने लायक बनता है। ऑप्शन देख लेते हैं, only one occasion, at least two occasions, three occasions, unlimited occasions. School वर्ष के दौरान छात्रों को कितनी बार बोर्ड परीक्षा देने की अनुमति होगी, आपको पता होना चाहिए। NEP 2020 में ये बात बता दी गई कि बोर्ड परीक्षाएं हैं वो कितनी बार होती हैं और एनसीएफ में ये इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। एनसीएफ एक तरीके से इम्प्लीमेंटिंग टूल होता है कि कौन से तरीके से पढ़ाई का माहौल होगा, क्या पैटर्न होगा, ये सब बताया जाएगा एनसीएफ में। तो बोर्ड परीक्षाएं हैं वो कितनी बार होने वाली है, निश्चित रूप से आपको उत्तर पता है, सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा बी हो जाएगा, एटलीस्ट टू ओकेजन्स, यानी कि साल में कम से कम दो बार बोर्ड परीक्षाएं होनी चाहिए। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा। क्वेश्चन देख लेते हैं 52, Who are the members of the school community as per the NCF 2023? NCF 2023 के अनुसार स्कूल समुदाय के सदस्य कौन-कौन होते हैं, कौन-कौन स्कूल कम्युनिटी के सदस्य हो जाएंगे? ऑप्शन देख लेते हैं, teachers, students, parents and principals, teachers, students, parents, principals and other support staff, teachers, students, principals and other support staff, teachers, students, parents and other support staff. तो कौन सदस्य हो जाएंगे, स्कूल कम्युनिटी के कौन मेंबर हो जाएंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, teachers, students, parents, principals and other support staff. Teacher तो डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, बच्चे के साथ में जुड़ा हुआ है, पेरेंट भी जुड़े हुए हैं, प्रिंसिपल भी जुड़ा हुआ है, परंतु सपोर्ट स्टाफ जो बच्चे के पढ़ने में सीखने में सपोर्ट कर रहे हैं वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे। तो अदर स्टाफ भी इसमें शामिल होंगे। ये सभी मिलकर के स्कूल कम्युनिटी बनाते हैं। एनसीएफ 2023 के अनुसार सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, teachers, students, parents, principals and other support staff. Question देख लेते हैं 53, Who can act as role models to students in developing a nurturing school environment and culture? School के माहौल और संस्कृति को विकसित करने में छात्रों के लिए रोल मॉडल के रूप में कौन कार्य कर सकता है? ऑप्शन है teachers, principals and other school functionaries, parents and guardians, community members, students themselves. तो रोल मॉडल के रूप में स्कूल की संस्कृति माहौल को विकसित करने में छात्रों के लिए रोल मॉडल के रूप में कौन कार्य कर सकते हैं? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, टीचर्स हैं वो रोल मॉडल होते हैं बच्चे के, साथ में प्रिंसिपल्स हैं, अदर फंक्शनरीज हैं जो विद्यालय के दूसरे फंक्शनरी हैं वो भी रोल मॉडल के रूप में कार्य कर सकते हैं। तो टीचर, प्रिंसिपल और दूसरे फंक्शनरीज हैं वो रोल मॉडल के रूप में कार्य कर सकते हैं। किसके लिए? विद्यालय के माहौल और संस्कृति को विकसित करने के लिए बच्चों के लिए क्या हो जाएंगे, रोल मॉडल हो जाएंगे।
सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। नया सवाल देख लेते 54 What type of writing can help students acquire essential capacities? किस प्रकार का लेखन छात्रों को आवश्यक क्षमताएं प्राप्त करने में मदद कर सकता है? Persuasive writing, creative writing, technical writing, descriptive writing. किस प्रकार का लेखन छात्रों को आवश्यक क्षमताएं प्राप्त करने में मदद करेगा? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा। क्रिएटिव राइटिंग है वो आवश्यक क्षमताओं को प्राप्त करने में मददगार साबित होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा creative writing. Move to question number 55। Which of the following practices can help developing corresponding values and dispositions in students? निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा छात्रों में तदनुरूप मूल्यों और स्वभावों को विकसित करने में मदद कर सकती है? ऑप्शन हमारे हैं publicly sharing student information about their socio economic backgrounds, treating students differently based on caste, gender, religion, disability etcetera. और सी ऑप्शन है respecting students home languages different from the main school languages. D option हो जाएगा neglecting the natural environment and not practising recycling. तो निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा छात्रों में तदनुरूप मूल्यों और स्वभावों को विकसित करने में मददगार हो सकती है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा respecting students home languages different from the main school languages. विद्यालय की जो भाषा है, विद्यालय की जो लैंग्वेज है, मीडियम है, उससे अलग होम लैंग्वेज बच्चे की अगर है, घरेलू भाषा या मातृभाषा विद्यालयी भाषा से अलग है तो उसको इज्जत करना है, बच्चे की मातृभाषा को रिस्पेक्ट करना है। ये क्या होगा, बच्चे में मूल्यों और स्वभावों को विकसित करने में मददगार साबित होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा respecting students home languages different from the main school languages. Move to question number 56। Who are the stakeholders mentioned in the NCF? NCF में उल्लिखित हितधारक कौन है, कौन स्टेक होल्डर्स हो जाएंगे? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे policy makers, educational administrators and functionaries, syllabus and content developers, parents, teachers and students. और डी ऑप्शन हो जाएगा all of the above. Who are the stakeholders मतलब कि हितधारक कौन है, एनसीएफ है वो किसके लिए बनाया गया है, कौन उसका यूज करेंगे, कौन उनको इंप्लीमेंट करेंगे और किसके लिए ये बनाया गया है, उसके हितधारक कौन है, स्टेक होल्डर कौन है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above. Policy maker है वो भी स्टेक होल्डर है, साथ में एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर्स है, फंक्शनरीज है वो स्टेक होल्डर होंगे, सिलेबस और कंटेंट डेवलपर है वो भी स्टेक होल्डर होंगे, और पेरेंट्स, टीचर्स एंड स्टूडेंट्स ये सभी क्या होंगे, स्टेक होल्डर हो जाएंगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above. Dear friends, question पसंद आ रहे हैं तो अपने मित्रों को जरूर बताइए। नया सवाल देख लेते हैं 57।
What is the purpose of preparing NationalCurriculumFramework NCF? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी कि एनसीएफ तैयार करने का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन है to provide high quality education to all children, to develop diverse curricula in the country, to empower institutions and educators, to support consonances and harmony across the country. तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी कि एनसीएफ को तैयार करने का उद्देश्य क्या हो जाएगा? सही उत्तर हमारा होगा बी होगा, to develop diverse curricula in the country. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा। लोकल कल्चर है, लोकल कम्युनिटी है, उनकी चीजों को रिस्पेक्ट करना है, उनको भी वैल्यू करना है, इसके लिए डाइवर्स करिकुला बनाना जरूरी हो जाएगा। हमारा देश है वो विविधताओं से भरा हुआ है, तो आप एक चीज लागू नहीं कर सकते, एक करिकुला लागू नहीं कर सकते। उनकी लोकल नीड है, उनकी लोकल कल्चर है, उनकी लोकल लैंग्वेज है, उनको भी शामिल करना है। तो डाइवर्स करिकुला बनाने के लिए एनसीएफ है वो तैयार किया जा रहा है। तो ये उद्देश्य हो जाएगा, सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, to develop diverse curricula in the country. Move to question number 58। What is the main focus of the transformation in assessment? मूल्यांकन में परिवर्तन का मुख्य फोकस क्या है? Testing facts, testing core capacities and competencies, और सी ऑप्शन हो जाएगा conducting assessment as learning. D option हमारा है पीरियोडिक असेसमेंट ऑफ लर्निंग। मूल्यांकन में परिवर्तन यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन की क्यों जरूरत है, क्या फोकस किया गया है, कौन सी बात को फोकस किया गया है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा testing core capacities and competencies. जो क्षमता और योग्यताएं हैं उनको जांचने के लिए मूल्यांकन में बदलाव किए जा रहे हैं, परिवर्तन किए जा रहे हैं। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा testing core capacities and competencies. NCF पर आधारित मुसी महारानी की छतरी श्रृंखला तृतीय का नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते 59। Who does the NCF mention as actors of the education system? NCF शिक्षा प्रणाली के अभिनेताओं के रूप में किसका उल्लेख करता है? एनसीएफ है उसने हीरो किसको माना है, एक्टर किसको माना है? ऑप्शन देख लेते हैं, teachers only, educational administrators only, teachers and educational administrators, और डी ऑप्शन हो जाएगा teachers, educational administrators, academic support institutions, schools and their leadership and families and communities of students. तो एनसीएफ शिक्षा प्रणाली के अनुसार अभिनेताओं के रूप में किसका उल्लेख करता है? एनसीएफ ने किसको एक्टर बोला है, किसको हीरो बोला है? सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा डी हो जाएगा, teachers, educational administrators, academic support institutions, schools and their leadership and families, communities of students. ये सभी क्या होंगे? एक्टर होंगे जो कि बच्चे के सामने रोल प्ले करेंगे और साथ में बच्चों को एक सपोर्ट देने के लिए, बच्चों की मदद करने के लिए, जिससे कि उनका स्कूल इन्वायरमेंट है, उनका पढ़ाई का माहौल है अच्छा बन सके।
एनसीएफ ने इन सभी को क्या माना है? अभिनेता के रूप में माना है, टीचर को, स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर्स को, एकेडमिक सपोर्ट इंस्टीट्यूशंस को, स्कूल्स को और उनकी लीडरशिप को, साथ में फैमिलीज, कम्युनिटीज, जो भी विद्यालय के माहौल को सुधारने में मदद करता है, बच्चे के लर्निंग में मदद करता है, वो सभी क्या हो जाएंगे? एक्टर कहलाएंगे एनसीएफ के अनुसार। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा। और साथियों देख लेते हैं National Curriculum Framework 2023 पर आधारित क्वेश्चन सीरीज मुसी महारानी की छतरी श्रृंखला तृतीय का अंतिम question 60। What is NCF 2023 providing for curriculum development? पाठ्यक्रम विकास के लिए NCF 2023 क्या प्रदान कर रहा है? पाठ्यक्रम को विकसित करना है, करिकुलम डेवलपमेंट करना है, तो एनसीएफ क्या दे रहा है, एनसीएफ क्या प्रदान कर रहा है? Guiding principles, goals, structure, all of the above. सही उत्तर क्या होने वाला है? निश्चित रूप से आपको उत्तर पता है, सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा, all of the above. Curriculum को डेवलप करने के लिए एनसीएफ है क्या प्रदान कर रहा है? गाइडिंग प्रिंसिपल दे रहा है, साथ में गोल भी बता रहा है और स्ट्रक्चर भी बता रहा है। तो ये सभी चीजें प्रदान कर रहा है NCF 2023 किसके लिए? पाठ्यक्रम विकास के लिए, यानी कि करिकुलम डेवलपमेंट के लिए ये गाइडिंग प्रिंसिपल दे रहा है, गोल भी दे रहा है, स्ट्रक्चर भी दे रहा है। तो सभी उत्तर हमारे ठीक हो जाएंगे, ऑप्शन हमारा ठीक हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। इस तरीके से फ्रेंड्स एनसीएफ पर आधारित क्वेश्चन सीरीज मुसी महारानी की छतरी सीरीज के अंतिम क्वेश्चन तक हम पहुंच गए और अभी तक हमने 60 क्वेश्चन है कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने पहले वाले क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए और अपनी सफलता को एक नई दिशा दीजिए। साथियों Knowledge मंडली ने आपके सिलेबस को चारों ओर से घेरने के लिए बवंडर प्लान बनाया हुआ है, जिसमें सर्विस रूल्स है, इसके साथ में एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट भी करवाया जा रहा है। बवंडर प्लान के वीडियोज है, इन सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होंगे, जैसे कि DCAC, principal, vice principal, SO, ASO, UDC, PGT, TGT, PRT, warden in EMRS, NVS, KVS, DSSSB, CTET and other examinations. साथियों आज के क्वेश्चन पसंद आए हैं तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बहुत ही जरूरी है, क्योंकि Knowledge मंडली is the right choice. Thank you very much.